अरुनाचल प्रदेश में राश्टपती शार्सन को चुनौती दिने वाली कॉंग्रेस की याजिगा पर सुप्रीम कोट आज करेगा सुनवाई फैसले पर कल राश्टपती ने लगाई थी मुहर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी अपने सरकार के मंत्रियों और मंत्रयालियों के कामकाज की आज करेंगे समिक्षा सभी मंत्रालियों के कामकाज की होगी व्यापक समिक्षा विकास में आ रही दिक्कतों पर भी होगा विचार देश ने कल अपना सरसत्मा गंठंत्र दिवस मनाया देश भर में तिरंगा लहराया गया गंठंत्र दिवस का मुखे कारिक्रम दिली के राजपत पर हुआ राश्च पती ने 21 तोपों की सलामी के साथ तिरंगा पहराया और सलामी ली महराश्च के मुखे मंत्री दिवेंद्र पढ़नवीस ने महिलाओं के मंदिर में प्रवेश करने का किया समर्थन स्थानिय प्रिशासन और ग्रामीनों ने नासिक के नजदीक शनिमंदर में घुसने से महिलाओं को रोका गोवा में हलिकॉप्टर पर्याचन सेवा की शुरुआत एक परवरी से पर्याटक राज्य के किलों और विभिन बीचों का ले सकेंगे नजदारा भारती शास्त्रे संगीत को समर्फित आकाशवानी का नया चैनल रागम शुरू मोबाइल एप और लाइफ स्ट्रीमिंग के जरिया आकाशवानी की वेबसाइट पर रहेगा ये चैनल उपलब्द मलेश्य की जांच में प्रधान मंत्री नजीव रजाक भष्टाचार के आरोपों से मुक्त जांच समीती के मुताबिक रजाक के बैंक खाते में 68.1 करोर डॉलर की रक्म साओधी शाही परिवार से तोफे में मिली थी अमेरिका ने रूस के राष्टपती पुतिन पर लगाए भष्टाचार के आरोप रूस ने कहा आरोप पूरी तरह बेबुनियाद बेवजा लगा रहा है अमेरिका आरोप पहली बार सीधे आरोप लगाया अमेरिका ने इस्राइल के प्रधान मंत्री बेंजमिन नेतान याहु ने संयुक्त राष्ट महासचेव बांकी मून पर आतंकवाद को बढ़ावा देने का लगाया आरोप दक्षिनी सीरिया के महतपुन शहर शेख मिस्कीन को सरकारी बलों ने एक बार फिर अपने कबजे में लिया आतंकियों से एक महीने चले संखर्ष में सुरक्षाबलों ने दमिश्क के पास शहर पर किया कबजाब देनमा की संसद ने शरनार्थियों के लगातार आने पर रोक लगाने वाली विवादित योजना को दी मंजूरी शरनार्थियों के पास अगर देर हजार डॉलर से ज्यादा कीमत का सामान है तो पुलिस को जब्द करने की इजाज़त